कि क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट नंबर सिक्स जो है वो छोड़ दीजिएगा, बहुत लेंदी क्वेश्चन है, इतने लेंदी क्वेश्चन पेपर में नहीं आते हैं, ठीक है। अ, हम आप कर रहे हैं question number two. Question number two है आपके पास फोर्थ प्रोपोर्शन आपने फाइंड आउट करना है। Find the fourth proportion when five, eight and fifteen are given to you, ठीक है। चौथा हमारा मिसिंग है तो हम लेट कर लेते हैं, लेट एक्स नाम दे दें, डी नाम दे दें, आपकी चॉइस है, लेकिन वो लेटर यूज़ नहीं कीजिएगा जो ऑलरेडी क्वेश्चन के अंदर यूज़ हो रहा हो। Let D is fourth proportion, ठीक है। अब हम इसे लिखते हैं, ये हो जाएगा five ratio eight proportion fifteen ratio x. और मेरा नहीं ख्याल कि अभी आपके लिए मुश्किल है, मैं सिर्फ इक्वेशन बना रही हूँ, आगे सिंप्लीफाई करके आपने खुद वैल्यू निकालनी है। ये हो जाएगा five x is equals to eight multiply by fifteen, ठीक है। अब इसको सिंप्लीफाई करें और आंसर निकालें, इतना सा काम आप खुद से कर सकते हैं। Now question number two, four x square, two x cube and eighteen x power five, ठीक है। अगेन लेट करेंगे, let D is fourth proportion, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपके पास four x square ratio two x cube proportion eighteen x five and ratio D, ठीक है। Four x square D equal to two x cube into eighteen x power five, D is equals to two x cube into eighteen x five divided by four x square. इसको भी अब आप कैंसिलेशन करें और ख़ुद से सिंप्लीफाई करेंगे आप, ठीक है। उसके बाद इसका थर्ड पार्ट आपने अटैम्प्ट करना है ख़ुद से, और उसके बाद मैं आपको बता रही हूँ इसका फिफ्थ पार्ट, ठीक है। फिफ्थ पार्ट आपके पास है P cube plus Q cube और दूसरी टर्म है आपके पास P square minus Q square, और तीसरी टर्म जो है वो आपके पास है P square minus P Q and plus Q square, ठीक है जी। फोर्थ प्रोपोर्शन निकाल रहे हैं आप, उसको हम लेट कर लेते हैं, सी लेट कर लेते हैं, डी लेट कर लेते हैं, डी लेट कर लेते हैं, वो स्टेटमेंट ऊपर लिख लीजिएगा, मैं डायरेक्टली स्टार्ट कर रही हूँ। ये हो जाएगा P cube plus Q cube ratio P square minus Q square proportion या इक्वल का sign P square minus P cube sorry P Q plus Q square और रेशो हो जाएगा डी, ठीक है। ये हो जाएगा P cube plus Q cube into D is equals to P square minus Q square into P square minus P Q और plus Q square. Bracket use कीजिएगा यहाँ पर ताकि क्लियर रहे। ठीक है, डी की वैल्यू आपने फाइंड आउट करनी है। डी हो जाएगा आपके पास, इसको आप लिख सकते हैं P plus Q into P minus Q, और ये हो जाएगा आपके पास P square minus P Q plus Q square, और नीचे आ जाएगा आपके पास P Q plus Q cube. Okay, अब आपने क्या करना है, ऊपर फार्मूला बना लें या नीचे से फार्मूले से खोलें, एक ही बात हो जाएगी। ठीक है, ये देखें तो ये कंप्लीट, ये आपके पास ये टर्म और ये टर्म फार्मूला बना रही है। ये आपके पास फार्मूला बन रहा है P plus P Q plus Q cube का, और ये पी माइनस क्यू जो है ये आपके पास एज इट इज़ रहेगा, और नीचे आपके पास आ जाएगा P Q plus Q cube. ठीक है, ये और ये कैंसिल आउट, और आपकी डी की जो वैल्यू है वो हो जाएगी पी माइनस क्यू। ठीक है, ये डी की वैल्यू हो गई है सॉल्व। अब इसी तरीके से इसका पार्ट नंबर सिक्स जो है आ, वो आपने खुद से अटैम्प्ट करना है। ठीक है, जहाँ तक हो जाए उसको सॉल्व करेंगे आप। मैं आ रही हूँ क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ now. Okay, question number three, question number three है आपके पास, find the mean proportional between the given numbers. Question number three. Okay, इसमें मैं आपको सिर्फ स्टार्ट कर देती हूँ, एक से दो क्वेश्चन करवा देती हूँ, उसके बाद आप इसे कंटिन्यू करेंगे। मेथड सबका वही है, सिर्फ आपने प्रोपोर्शनल बनाना होता है। प्रोपोर्शनल बनाने के बाद आपकी क्वेश्चन सेम हो जाती है। ठीक है, पहले वाले पार्ट में आपको गिवन है ट्वेंटी एंड फोर्टी फाइव, आपने मीन प्रोपोर्शनल निकालना है, तो आप क्या करेंगे, लेट करेंगे सेंटर वाले, let X be the mean. ठीक है, अभी आपके पास बच जाएगा ट्वेंटी, सेंटर वाला मिसिंग है क्योंकि मीन प्रोपोर्शनल नहीं है, और लास्ट वाला आपके पास हो जाएगा, ये दो दफ़ा लिखेंगे आप इसे, और लास्ट में आपके पास हो जाएगा फोर्टी फाइव, राइट। अब आप क्या करेंगे, आपने वही मेथड यूज़ करना है मल्टीप्लिकेशन का, ये हो जाएगा X square is equal to twenty multiply by forty five, और ये हो जाएगा X square is equal to nine hundred. ठीक है, और एक्स स्क्वायर इज इक्वल हो जाएगा, रूट लगाएंगे तो ये हो जाएगा थर्टी का स्क्वायर लिख सकते हैं आप इसको, ये डायरेक्टली भी कर सकते हैं, ये हो जाएगा X is equal to plus minus thirty. और हमें पता है जब भी रूट लेते हैं और डिस्टेंस ना हो या लेंथ ना हो तो हमेशा प्लस माइनस साइन लगाया जाता है। ठीक है, इसका एक और पार्ट और मैं करवा देती हूँ और फिर हम इसका फोर्थ क्वेश्चन करते हैं। और ये एक एक्सरसाइज हमने एक दिन में ख़त्म कर दिया, ये इतनी मुश्किल एक्सरसाइज नहीं है लेकिन इंपॉर्टेंट है, आपने इसको कंटिन्यू करना है। ओके, इसका पार्ट कर रहे हैं हम फोर्थ।
फोर्थ पार्ट है इसका हमारे पास, and that is x square minus y square comma x minus y into x plus y. ठीक है, सेंटर की जो टर्म है उसको हमने सी लेट कर लेना है। Let C is mean proportional. ठीक है, अच्छा अब आपके पास ये हो जाएगा x square minus y square ratio c ratio c और लास्ट में हो जाएगा x minus y upon x plus y. Right, अब इसे हम क्या करेंगे, प्रॉपर्टी अप्लाई करेंगे इसके ऊपर। ये हो जाएगा हमारे पास c square is equals to x minus y upon x plus y into x square minus y square. फॉर्मूले से खोलेंगे इसको, x minus y upon x plus y हो जाएगा x plus y into x minus y. ये दोनों कैंसिल आउट, यहाँ पर स्क्वायरिंग है और यहाँ पर हो जाएगा एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर और दोनों साइड पे हम लेंगे रूट और सी की वैल्यू आ जाएगी plus minus x minus y. ठीक है जी, ये आपका आ गया है mean for the fourth part. Right, अब हम कंटिन्यू करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर को। कि क्वेश्चन नंबर फोर जो है वो आपके पास है find the value of the letter involve in the following continued proportional. Continued proportional और उसमें जो वैल्यू आपकी रिपीट कर रहा है, जो वेरिएबल यूज हो रहा है उसको आपने रिपीट करना है और उसे कंटिन्यूस प्रोपोर्शनल बना के सिंप्लीफाई करना है। ठीक है, पहला पार्ट है क्वेश्चन नंबर फोर का, part number one and that is five P and forty five. ठीक है, अब इसे हम लिखेंगे तो ये हो जाएगा five ratio P proportion P ratio forty five. Right, solve करेंगे इसको प्रॉपर्टी से, P square is equal to five multiply by forty five और ये हो जाएगा P square is equal to two twenty five और ये हो जाएगा पी रूट लेंगे दोनों साइड पर तो ये हो जाएगा टू ट्वेंटी फाइव का रूट और P is equal to plus minus fifteen. ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा। ओके, नाउ इसका मैं बता रही हूँ आपको थर्ड पार्ट, क्वेश्चन नंबर फोर का थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट है आपके पास, अच्छा उसने आपसे कहा था कि वैल्यू जहाँ पे इन्वॉल्व हो रही होगी ट्वेल्व, थ्री पी माइनस सिक्स और ट्वेंटी सेवन। अब वैल्यू कहाँ इन्वॉल्व हो रही है, इसमें, इसका मतलब है लिखेंगे twelve ratio three P minus six proportion three P minus six ratio twenty seven. ठीक है, ये हो जाएगा आपके पास थ्री पी माइनस सिक्स का whole square equals to twelve into twenty seven. Okay, अब आप चाहें तो इसको पहले स्क्वायरिंग कर लें, चाहें तो पहले होल स्क्वायर का फॉर्मूला खोलेंगे तो फिर बहुत लंबा हो जाएगा, पहले हम रूट ले लेते हैं, ठीक है, उससे हमारा इजी हो जाएगा। ये हो जाएगा three p minus six, root cancel out हो जाएगा और इधर आपके पास आ जाएगा अंडर रूट थ्री ट्वेंटी फोर और ये हो जाएगा three p minus six is equal to plus minus eighteen, ठीक है। रूट लेंगे तो ये प्लस माइनस एटीन आएगा। ओके, नेक्स्ट अब हमने इसको ब्रेक करना है, three p minus six equals to plus eighteen और three p minus six equals to minus eighteen. Solve करते हैं यहाँ से, three p is equals to eighteen minus plus six और three p is equals to twenty four, p is equals to twenty four divided by three and p is equals to six. एक वैल्यू आ गई आपकी, ठीक है। इसी तरीके से अब आपने दूसरी सॉल्व करनी है। ये हो जाएगा आपके पास three p is equals to minus eighteen और प्लस सिक्स और three p is equals to minus का ट्वेल्व हो जाएगा और three p is sorry p is equals to minus twelve upon three and p is equals to minus four, ठीक है। ये हो गया सिंप्लीफाई। अब आपके पास जो क्वेश्चंस रह गए हैं इसके फोर्थ पार्ट के, अब आप इसी मेथड को अप्लाई करते हुए आपने उनको सॉल्व करना है, ठीक है। ये एक्सरसाइज करने के लिए आपके पास दो दिन है, दो दिन का टाइम है, कल का और परसों का। परसों सबकी एक्सरसाइज कंप्लीट होके मुझे सेंड हो जानी चाहिए टाइम पर।